Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group तो student आज में डिसकस करेंगे class 9 में chapter 1 number system का sport material question number 5 हमें ते रखा है the number 0.318564318564318564 is a natural number होगा integer होगा, rational number होगा, यह rational number होगा देखो इसका answer देने से पहले हमें पहले ही number के बारे हम पता होना चाहिए कि natural number किसे कहते है, integer किसे कहते है, rational होगा, rational तो सबसे पहले बात करते है natural number की देखो मैंने introduction वीडियों बताया था, फिर भी मैं आपको दुबारे थोड़ा से revision देता हूँ natural number वो number होते है, जिनकी शुरुआत होती है, ठीक है positive 1 से शुरुआत होती है, ना तो जिसमें को decimal number आता, ना fraction आता, ना under root आता और continue वो positive infinity तक चलते रहते हैं, तो यह जो मेरा number आ रहा है, यह decimal में आ रहा है rational number की, ठीक है, और irrational से पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कि rational number क्या होते हैं, देखो, आपके समझ में आने के लिए मैंने हापे mention कर रखा कि rational number को दो category मबाटा जाता है, पहला terminating decimal, दूसरा non-terminating but repeating decimal, terminating decimal वो होते हैं, जिसमें divide देने पर answer complete divisible हो जाता है, और divide पूरा हो जाता है, answer आता है, अब 2, 5, 3, 2, digit तक मेरा decimal चला आता है, जैसे 2.5, 3.66, 7.88, उसे कहते हैं rational, या फिर वो number भी होते हैं, जिसमें divide देने पर same number repeat होता रहे, जैसे 0.666, या फिर 0.12, 0.142857, same number बार बार repeat होता रहे, ठीक है, वो भी मेरे किसमें आते है, rational के category में आते हैं, और rational वो number होते हैं, non-terminating, यानि कि जो continue चलते रहेंगे, repeating, non-repeating, repeating बोल दे हैं, recurring बोल दे की बात है, यानि कि decimal के बाद में, same number repeat नहीं करते, उल्टे सीधे number चलेंगे, और continue चलते रहेंगे, उन्हें कहते हैं, rational number, clear है, तो यहाँ पर जो मेरे number देखो, 3, 1, 8, 5, 6, 4, यह जो number है, यही number फिर मेरा आगे repeat हो रहा है, यही number फिर मेरा आगे same repeat हो रहा है, अगर यह number same repeat नहीं हो रहा होता, और continue चलता रहा है, तब तो यह the irrational number, बट same repeat होने की वज़े से, मैंने आपको बताया ना, non-terminating जो चलता रहे, बट repeating, repeating का मतलब, same repeat करे, 6, 6, 6, 6 है, या फिर 142857, 142857, same repeat करे, तो उसे कहते हैं, rational number, clear है, तो यह हमारा option हो जाया है, यहाँ प 7 bar, देखो, इस bar का मतलब यही होता है, कि यह number, बार, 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 बार repeat होता चला जा रहा है, यानि 0.77777 चलता जा रहा है, बोला है in the form, P by Q, इसको P by Q की form में बनाने पर, जहाँ पर Q not equal to 0 होगा, तो पताओ, मेरा option यहाँ पे, कौन मेर्ज करेगा, तो इसको solve करने के लि होता रहेगा, इसे number दे दिया, मैंने 1, हम इसको करने के 3 step है, पहला step, point के बाद में बार होना चाहिए, देखो, point है, point के बाद में बार है, मतलब पहला step मेरे को करने के जरूरत नहीं है, दूसरा step, दूसरा step हमारा यह है, कि बार कितने number पे है, बार तो अकेले 7 पे है, 1000 से, तो एक पे ही बार है, तो multiply by 10 both sides, इसको भी 10 से multiply कर दिया, 0.77777 को भी multiply कर दिया 10 से, एक 0 है, decimal एक number दर चला जायागा, यह मारी equation number होगी 2, तीसरा and final step, क्या करना है, subtract 1 from 2, 1 को 2 में से subtract करना है, यहाँ पर है 10x, यहाँ मेरा को है, 1x, यहाँ 7.777 minus, 0.77777, दस में से किया कितना है, 9x, अब इसको इसमें से minus करना है, minus करते से में बड़ा ही ध्यान रगना है, क्योंकि minus में ही mostly गलती करते हैं, हमें यह याद रखना है, कि decimal के नीचे decimal को रखना है, यानि पहले इसे रख दिया, फिर यह वाली term रखेंगे, तो decimal के नीचे decimal होना, चिब बास, minus किया, यहाँ बचा मेरा 7, multiply में है 9, किस में आ जाएगा, divide में, यानि कि जो x की value होगी, मेरी होगी 7 by 9, तो option हो जाएगा मेरा यहाँ पे c, और इसे के साथ मेरा question number 6, यहाँ पे complete होता है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like करें, share करें, comment करें, और इस चैनल को जुरू subscribe कर लें, बलता अगली वीडियो में, okay bye bye thank you